जय हिंद फ्रेंड्स, आप ये प्रोडक्ट देख रहे हैं, कोरियर से मेरे पास आया है Uniwax कंपनी का। इसकी unboxing करेंगे और इसको यूज भी करेंगे कि इसका रिजल्ट कैसा है। यह है Fabric Stiffener, जिसको हम स्टार्च कह सकते हैं, और स्पेशली ये khadi, Linen, Cotton और Silk के लिए बना है, जैसा कि इसके ऊपर लेबल में लिखा हुआ है। और देखेंगे इसका रिजल्ट कैसा है, आयरन करके भी कपड़े को देखेंगे कि रिजल्ट कैसा आ रहा है। इसकी unboxing कर लेते हैं कि कैसा दिखता है। जैसा हम लोग स्टार्च लगाते हैं ararot का, sabudana का, इवन चावल का, कई जगह आलू का भी लोग स्टार्च बनाते हैं, उसके जगह पे आप इसको यूज करने में कैसा इसका रिजल्ट है, इस सब बातों पे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। देखने में ठीक लग रहा है, काफ़ी गाढ़ा है, वाइट कलर का है। एक ब्लेजर हमारे पास है, उसी उस पर इसको यूज करेंगे। यूज करने से पहले इसको अच्छी तरह से मिला लेना है और उतना ही पानी लेना है जितने पानी में जिस कपड़े पे आप लगाना चाहते हैं उस पे अच्छी तरीके से वो घुल मिल जाए। नॉर्मल पानी है, गर्म पानी नहीं है। और अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे। घुलने में कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी आसानी से घुल गया है। और इस सोल्यूशन को बड़े अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी के साथ, जिससे कोई लम्स इसमें न बचा रहे। ये देखिए पूरी तरीके से ये घुल गया है। और नियमानुसार इस पे जो स्टिकर लगा हुआ है इंस्ट्रक्शन उसमें रखा है, कम से कम पाँच से सात मिनट तक के लिए इसको सोक करके रखना है। हमने एक ब्लेजर पे इसको ट्राई कर रहे हैं। इस ब्लेजर में कोई फिलअप नहीं है, केवल अस्तर लगा हुआ है और काफ़ी ढीला सा है, लूज सा है। तो कस्टमर चाहता था कि थोड़ा क्रिस्पी हो जाए, तो इसको हम सोक करेंगे और पाँच से सात मिनट तक के लिए इसको छोड़ देंगे, जिससे ये अच्छी तरीके से इस पर अप्लाई हो जाए। सूखने के लिए हमने डाल दिया है, निचोड़ा नहीं है हाइड्रो मशीन से, और स्टीम प्रेस कर दिया है। फर्स्ट इंप्रेशन में तो ये अच्छा रिजल्ट दे रहा है, कोई पैचेज इस पर नहीं आए हैं और देखने में भी ठीक लग रहा है। तो इस प्रोडक्ट की अगर आपको ज़रूरत हो तो description में लिंक है, वहाँ से आप जाके ऑर्डर कर सकते हैं। और इसी तरह की यूजफुल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रह सकते हैं, Subscribe कर सकते हैं। आपने इस वीडियो को देखा, पूरा देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।